साथियों, मैं लोकसभा अध्यक्ष जी, लोकसभा सचिवालय और इसके निर्माण से जुड़े अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्ट्री हो, अन्य विभाग हो, सबको बधाई देता हूं कि उन्होंने इतने कम समय में इस बढ़िया सुविधा का निर्माण करवाया है। और हम सब भलीभांति जानते हैं, हमारे लोकसभा अध्यक्ष जी वैसे भी वे क्वालिटी में भी और बचत में भी विश्वास रखते हैं। सदन के भीतर वे ये सुनिश्चित करते हैं कि समय की भी बचत हो और डिबेट की भी क्वालिटी हो। और इस, इसके निर्माण में भी उन बातों को भली भांति सफलतापूर्वक पार किया गया है। हम सबको याद है, अभी हमने मानसून सत्र में भी अध्यक्ष जी की इस कार्यशैली की झलक देखी है। कोरोना काल में अनेक प्रकार की सावधानियों के बीच नई व्यवस्थाओं के साथ संसद का सत्र चला। पक्ष और विपक्ष के सभी साथियों ने एक एक पल का सदुपयोग किया। दोनों सदनों द्वारा बारी बारी से काम करना हो या फिर शनिवार और रविवार को भी कार्रवाई करना, हर किसी ने सहयोग किया, सभी दलों ने सहयोग किया। साथियों, हमारी संसद की ये जो ऊर्जा बढ़ी है, इसके पीछे एक और बड़ा कारण है। इसकी भी शुरुआत एक तरह से 2014 से शुरू हुई है। तब देश एक नई दिशा की तरफ बढ़ना चाहता था, बदलाव चाहता था और इसलिए उस समय देश की संसद में 300 से ज्यादा MPs फर्स्ट टाइम चुनकर पहुंचे थे और मैं भी पहली बार आने वालों में से एक था।
इस 70वीं Lok Sabha में भी 260 सांसद ऐसे हैं जो पहली बार चुनकर पहुंचे हैं। यानी कि इस बार 400 से ज्यादा सांसद ऐसे हैं जो या तो पहली बार चुनकर के आए हैं या फिर दूसरी बार संसद पहुंचे हैं। इतना ही नहीं, 70वीं Lok Sabha के नाम सबसे ज्यादा महिला सांसदों को चुनकर भेजने का रिकॉर्ड भी दर्ज है। देश की ये युवा सोच, ये नया मिजाज संसद की संरचना में भी दिखाई देता है। यही कारण है कि आज देश की कार्यप्रणाली में, गवर्नेंस में एक नई सोच और नया तौर तरीका दिखाई दे रहा है। यही कारण है कि देश की संसद आज एक नए भारत के लिए कदम बढ़ा रही है, बहुत तेजी के साथ फैसले ले रही है। पिछली 16वीं Lok Sabha ने पहले की तुलना में 15% ज्यादा बिल्स पास किए। 70वीं Lok Sabha के पहले सत्र में तय समय से 135% काम हुआ। राज्यसभा ने भी शत प्रतिशत काम किया। ये परफॉर्मेंस पिछले दो दशकों में सबसे ज्यादा है। पिछली सर्दियों में भी Lok Sabha की प्रोडक्टिविटी 110% से ज्यादा रही है। साथियों, संसद ही इस प्रोडक्टिविटी में आप सभी सांसदों ने प्रोडक्ट्स और प्रोसेस दोनों का ही ध्यान रखा है। हमारी Lok Sabha और राज्यसभा दोनों के ही सांसदों ने इस दिशा में एक नई ऊंचाई हासिल की है और निश्चित तौर पर इसमें उन सांसदों का भी योगदान है जो अब सदन का हिस्सा नहीं है। आप देखिए, हमने कितना कुछ हासिल किया है, साथ मिलकर कितना कुछ नया किया है।
सिर्फ बीते एक डेढ़ वर्षों की बात करें तो देश ने किसानों को बिचौलियों के चंगुल से आजाद कराने का काम किया है। देश ने ऐतिहासिक लेबर रिफॉर्म्स किए हैं, कामगारों के हितों को सुरक्षित किया है। देश ने जम्मू कश्मीर के लोगों को भी विकास की मुख्य धारा और अनेक कानूनों से जोड़ने का काम किया है। पहली बार जम्मू कश्मीर में अब करप्शन के खिलाफ काम हो सके ऐसे कानून बन पाए हैं। देश ने महिलाओं को तीन तलाक जैसी सामाजिक कुरीतियों से भी आजादी दी है। इससे और पहले की बातें करें तो मासूम बच्चियों से बलात्कार करने वालों के लिए मृत्यु दंड का प्रावधान भी इसी दौरान किया गया है। आधुनिक अर्थव्यवस्था के लिए जीएसटी, इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी कोड जैसे कितने ही बड़े-बड़े निर्णय हुए हैं। इसी तरह भारत की जो संवेदनशील पहचान रही है, उस कमिटमेंट को पूरा करते हुए हम सब ने मिलकर नागरिकता संशोधन कानून भी पास किया है। हमारी ये काम, ये सफलताएं अगर हमारे प्रोडक्ट्स हैं तो इन्हें करने के प्रोसेस भी उतने ही शानदार रहे हैं। संभवतः बहुत से लोगों ने ध्यान नहीं दिया होगा, लेकिन 16वीं Lok Sabha में 60% बिल ऐसे रहे हैं जिन्हें पास करने के लिए औसतन 2 से 3 घंटे तक की डिबेट हुई है। हमने पिछली Lok Sabha से ज्यादा बिल पास किए, लेकिन फिर भी हमने पहले से ज्यादा डिबेट की है। ये दिखाता है कि हमने प्रोडक्ट पर भी फोकस किया है और प्रोसेस को भी निखारा है। और ये सब आप सभी माननीय सांसदगण ने किया है, आपकी वजह से हुआ है। मैं इसके लिए आप सभी सांसदों को सार्वजनिक रूप से धन्यवाद देता हूं, बधाई देता हूं।